जब घर में कोई सब्ज़ी ना हो या फिर कुछ चटपटी और अलग फ्लेवर वाली सब्ज़ी खाने का मन कर रहा हो, hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बहुत ही स्पाइसी, चटाकेदार और एकदम मसालेदार गाढ़ी ग्रेवी के साथ सब्ज़ी बनाना बताने जा रही हूँ। और ये सब्ज़ी हमें जो है ना किसी भी सब्ज़ी को लेकर नहीं बनाया है, इसे हमने अपनी किचन में मौजूद कुछ चीज़ों से ही बनाया है, जो कि कलर देकर आप आइडिया लगा सकते हैं कितना ये टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। तो इसे बनाने के लिए हमें एक्स्ट्रा कुछ भी चीज़ें लेने की ज़रूरत नहीं है, बस लिया है मैंने यहाँ पर ये सूजी। मैंने यहाँ पर ये पतले दाने की सूजी लिया है। अगर आपके घर पे मोटे दाने की सूजी है तो कोई बात नहीं, आप मिक्सर जार में डाल के हल्का सा ग्राइंड कर दीजिए तो दाना पतला हो जाएगा। उसके बाद हमें जो है यहाँ पर एक बर्तन लेना है, इसमें सूजी ऐड करेंगे और उसके बाद यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर आधा चम्मच। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, सिर्फ कलर के लिए यहाँ पर मैंने इस्तेमाल किया हुआ है। आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे और इसी के साथ जो है ना सब्जी टेस्टी लगे और हल्का सा खट्टा फ्लेवर आ जाए, इसीलिए मैं यहाँ पर दही का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर घर पे दही नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर नींबू का रस इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दही और सूजी को अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए। उसके बाद हमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए डो लगा लेना है। तो ध्यान रखिएगा कि डो हमें जो है कड़क रखना है, यानी टाइट डो हमें यहाँ पर रेडी करना है। कुछ इस तरीके से देखिए, मैं हल्का सा प्रेस करके आपको दिखा देती हूँ। तो इतना टाइट डो रहेगा ना तो बहुत ही बढ़िया जो है ये रेसिपी बनती है। तो यहाँ पर डो को दो भाग में डिवाइड कर लेते हैं। एक टुकड़ा को लेंगे और इसे जो है हम हल्के हाथों से प्रेस करते हुए चिकना कर लेंगे और हल्का सा इसे हमें बड़ा कर लेना है। तो इस तरीके से प्रेस करते हुए देखिए मैंने इतना जो है बड़ा किया है और इसे मैंने एक इंच मोटा रखा हुआ है। उसके बाद हमें जो है एक कोई भी स्टिक ले लेनी है। मेरे पास यहाँ पर स्टिक नहीं थी तो मैंने यहाँ पर मथाने की डंडी का इस्तेमाल किया है। तो बीच में रख करके और हल्के हाथों से प्रेस करते हुए इसे चिपका दीजिए। तो इस तरीके से अगर आप करते हो तो बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन बन जाती है और इसे बॉईल करते समय भी आराम रहता है। तो इसे हम जो है इस तरीके से निकाल करके और बना लेते हैं। बहुत ही सिंपल सा बता रही हूँ, आप लोगों को कोई भी एक्स्ट्रा झंझट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसी तरीके से जो एक टुकड़ा और बचा है उसे भी हम बना करके रख लेते हैं। जब भी मसालेदार और गाढ़ी ग्रेवी वाली सब्जी बनाने की बात होती है तो फिर ग्रेवी बहुत ही इम्पॉर्टेंट हो जाती है। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक प्याज बड़े टुकड़े में चॉप करके, सात आठ कली लहसुन और एक टुकड़ा अदरक। आज मेरे घर पे टमाटर ख़त्म है तो मैं बिना टमाटर के ही गाढ़ी ग्रेवी वाली सब्जी बनाने वाली हूँ। तो ग्राइंडिंग जार में यहाँ पर ऐड किया है मैंने, दो यहाँ पर लाल मिर्ची डाल दिया है, थोड़ा सा ये हरी धनिया पड़ी हुई थी तो इसे ऐड कर दिया है मैंने। और उसके बाद ग्रेवी को गाढ़ी करने के लिए यहाँ पर टमाटर नहीं है तो मैंने ले लिया है तिल।
तिल ऐड करने से बहुत ही बढ़िया ग्रेवी जो है गाढ़ी हो जाती है। अगर घर पे आपके तिल नहीं है तो कोई बात नहीं, आप मूंगफली का दाना इस्तेमाल कर लीजिएगा, उससे भी ग्रेवी गाढ़ी होगी। आधा चम्मच जीरा ऐड किया है मैंने और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। पानी की ज़रूरत पड़े तो आप थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। उसके बाद हम कुछ सूखे मसाले निकाल लेते हैं। तो एक कटोरी में पानी लिया है मैंने, इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे, आप क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच यहाँ पर मैंने ये हल्दी पाउडर ऐड किया है। साथ में हम एक चम्मच सब्जी मसाला ऐड करेंगे। आप कोई भी सब्जी मसाला इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपका फेवरेट हो। मसाले को मिक्स कर दीजिए पानी के साथ और इसे ढक करके 10 मिनट भीगने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम जो है पानी गर्म होने के लिए रखेंगे और इसमें बॉयल होने के लिए रख देंगे। तो फ्लेम हाई रखिएगा ताकि 4-5 मिनट में बॉयल हो जाए। जैसे ही आप देखें कि एक दो उबाल आ चुका है और कलर जो है चेंज होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, कलर थोड़ा डार्क दिखाई देने लगेगा कुछ इस तरीके से, ये देखिए। तो इसे हमें पानी से बाहर निकाल लेना है और फैन के नीचे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। जैसे ही आप देखें कि अच्छे से ये ठंडा हो चुका है, ऊपर से ड्राई हो गया है, बिल्कुल भी पानी दिखाई नहीं दे रहा है, फिर इसे हमें कट करना है। तो यहाँ पर मैंने एक नाइफ़ लिया है और मीडियम टुकड़े में कट कर लेना है। इस तरीके से आप बना के और फिर जो है कट कर लेते हैं तो ये मछली जैसा लुक दिखाई देता है। बीच का आप छेद देख सकते हो, कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ये देखिए। तो चलिए सारी तैयारी हो चुकी है, अब हम सब्जी बनाना शुरू करेंगे। तो एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया है मैंने और इसमें हम ऐड करेंगे सरसों का तेल। आप कोई भी कुकिंग ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। सरसों का तेल गर्म होने के बाद हमें इसमें फ्राई कर लेना है। तो फ्राई करने में आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाला है, बस आप अलट पलट करेंगे ना तो ये 3-4 मिनट में फ्राई हो जाएगा। गैस का फ्लेम हाई रखिएगा ताकि जल्दी से फ्राई हो जाए। तो अलट पलट करने के बाद आप देखेंगे कि हल्का सा जो है ये कलर चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसे हमें जो है बाहर निकाल करके रख लेना है। बाकी जो बचा हुआ है उसे भी हमें इसी तरीके से फ्राई कर लेना है। उसके बाद ग्रेवी बनाने के लिए आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। इसी के साथ हम इसमें तेज़पत्ता ऐड कर देते हैं। साथ में 2 लाल मिर्ची तोड़ करके इस्तेमाल किया है मैंने। उसके बाद हम इसमें मसाला ऐड कर देंगे। तो ध्यान रखिएगा मसाला ऐड करते समय गैस का फ्लेम लो रखेंगे ताकि तेल के छींटे ना उड़ें। तो कलछी से मिक्स करते हुए 3-4 मिनट तक आप मसाले को पका लीजिए। जैसे ही आप देखें कि सारा पानी निकल चुका है, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। बिल्कुल ऑप्शनल है, सिर्फ कलर के लिए इस्तेमाल किया हुआ है मैंने। मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम ऐड करेंगे पेस्ट। तो पेस्ट ऐड करने के बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और मिक्स कर देते हैं। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और ऐड करेंगे इसमें हम स्वादानुसार नमक। कस्तूरी मेथी ऐड किया है मैंने। एक बार फिर से मिक्स कर देंगे और कैप लगा करके जो है 6-7 मिनट के लिए छोड़ देते हैं।
बीच में आप मसाले को ज़रूर मिक्स करिएगा ताकि जले नहीं। तो ये देखिए मसाला पककर तैयार हो चुका है। जैसे ही आप देखें कि ऑयल अलग-अलग दिखाई देने लगा है, फिर ग्रेवी के लिए यहाँ पर हम पानी ऐड करेंगे। तो एक से डेढ़ ग्लास जो है यहाँ पर पानी आप इस्तेमाल कर सकते हैं जितना ग्रेवी चाहिए। मिक्स करने के बाद इसमें हम ऐड कर देते हैं और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। एक बार मिक्स कर देंगे और ढक करके जो है इसे हम फिर से पाँच मिनट पकने के लिए छोड़ देते हैं ताकि ग्रेवी के साथ जब पकेगा ना तो फिर मसाले का फ्लेवर आ जाएगा। पाँच मिनट के बाद मैंने कैप उठाया हुआ है, आप देख सकते हैं बहुत ही गाढ़ी ग्रेवी के साथ एकदम मसालेदार स्पाइसी चटाकेदार ये सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। किसी को भी आप एक बार बना के खिला देंगे ना, कोई भी यकीन नहीं करेगा कि इस सब्ज़ी को आपने बिना टमाटर के बनाया है, वो भी सूजी से। किसी को भी बिल्कुल विश्वास नहीं होने वाला है और खाने में सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी है। तो उम्मीद है आप लोगों को अपने घर पे एक बार बना के ज़रूर ट्राई करिएगा, तभी आप लोगों को पता चलेगा कि रेसिपी कैसी है। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.